नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं आप सभी के लिए JTET परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो यहाँ पर JTET परीक्षा की तैयारी के न्यू सिलेबस को लेकर के हम जुड़ चुके हैं। तो न्यू सिलेबस पर आधारित सारे टॉपिक बाय टॉपिक आपको प्रश्न करवाए जा रहे हैं, ठीक है। देखिए, आपको यहाँ पर बाजारू किताब एकदम नहीं लेना है। बहुत लोगों ने यहाँ पर बिजनेस बना करके किताब अपने ज़िले बाय ज़िले जा करके बेच दी है। वो किताब की कोई ज़रूरत नहीं थी आपको लेने की, लेकिन चौदह सौ, पंद्रह सौ, दो दो हज़ार का यहाँ पर बेचा गया है। तो आप सभी उसके पीछे कभी भी दीवाना नहीं हुए। आप यहाँ पर हैंड रिटन नोट्स पढ़ें, जे की जो जैक की किताब है उसको उठाइए और पढ़िए, जो कि सस्ते दामों पर आपको मिलती है। तो हम यहाँ पर आपके लिए अगर जैक की किताब आप नहीं ले पाते हैं तो हम आपके लिए उसी को लेकर के यहाँ पर उपस्थित होते हैं, जो कि हैंड रिटन नोट्स होता है। व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ करके आपकी सारी चीज़ें ऑनलाइन आपके एग्जाम तक पढ़ाई जा रही है। देखिए, अभी यहाँ पर सिलेबस को तो बढ़ा दिया गया है, लेकिन विद्यार्थियों के अनुरोध को देखते हुए, देखिए विद्यार्थियों के अनुरोध को देखते हुए हमारा फ़ी जो है यहाँ पाँच सौ रुपये है। एक से पाँच में जुड़िए या छः से आठ में जुड़िए, बहुत ही सस्ते रेट पर आपको एक से पाँच में आपको क्षेत्रीय भाषा छोड़ करके सभी चीज़ों का क्लास दिया जा रहा है, जो कि बहुत ही आपके लिए सस्ता पड़ता है। लेकिन इसकी कीमत 800 बढ़ाई गई थी, लेकिन इसको फिर से विद्यार्थियों के अनुरोध को देखते हुए यहाँ पर मात्र 200 विद्यार्थियों के लिए हमारी टीम ने 200 विद्यार्थियों के लिए एक बार फिर से पाँच सौ रुपये ही प्राइस रखने का विचार बनाया है। इसलिए आप सभी अभी के अभी अवश्य जुड़ जाइएगा, नहीं तो जब यह सीट भर जाएगी तो आपको यहाँ पर यह आपको मिलेगा आठ सौ रुपये में। इसलिए अभी जैसे ही आपको वीडियो मिलता है यहाँ पर न्यू सिलेबस पर पढ़ने के लिए, इंटर तक का सिलेबस पढ़ने के लिए आप सभी हमारे साथ अवश्य जुड़ जाइएगा।
वीडियो में देखिए, हम आपके लिए यहाँ पर राजनीति शास्त्र, पॉलिटिकल साइंस के प्रश्न को लेकर के आए हुए हैं, ठीक है। यदि आप एक से पाँच शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपका GS सेक्शन के अंतर्गत काम कर रहा है, ठीक है। ये GS सेक्शन के अंतर्गत काम करेगा। और छः से आठ शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपका सामाजिक विज्ञान शिक्षक और यहाँ पर भाषा शिक्षक जो हैं, दोनों के लिए यह वीडियो आपको है, ठीक है। तो तीन तरह के शिक्षक इसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और यह जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं किसका लिखा हुआ है, तो यह आपका जो है लिखा हुआ है यहाँ पर जेसीईआरटी जैक की किताब से, ठीक है। देखिए यहाँ पर जैक की तरफ से तो गलती की गई है, वह जैक सुधार भी करेगा, इसके लिए आप तैयार रहिए, नहीं तो फिर आपको समय चला जाएगा। इसलिए जो भी पहले जैक की किताब है, लगभग यहाँ पर सिक्स टू टेन वाले को आप एक बार देख ही लीजिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव सिर्फ एक ही जगह से नहीं बनेगा कि सिर्फ आईए का ही प्रश्न देगा। ये कठिनाई स्तर है, न कि ये आपका जो है यही केवल आईए का सारा सिलेबस देगा। आप आईए का एग्जाम नहीं दे रहे हैं, आप शिक्षक पात्रता परीक्षा का एग्जाम दे रहे हैं। इसलिए आप एकदम गांठ बांध करके इसको पढ़ते जाइएगा, देखते जाइएगा और सारा चीज़ को याद कर लीजिएगा। बहुत अधिक प्रश्न टैली करेगा आपको यहाँ से जैक का किताब से, क्योंकि जैक जो है हमेशा जैक का किताब से ही पूछता है। विशेष अभी सिलेबस संशोधन को है, तो आप सभी देख लीजिएगा, संशोधन होगा ही होगा, नहीं तो यहाँ पर कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटाया जा सकता है। जहाँ तक उम्मीद है कि आपका संशोधन हो जाएगा। तो फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे राजनीति शास्त्र यानी सामाजिक विज्ञान के शिक्षक, भाषा शिक्षक और एक से पाँच के शिक्षक GS के अंतर्गत इसको जरूर पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न है, देखिए, केंद्र व राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा कौन करता है? केंद्र और राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा कौन करता है? ये पंजाब टेट का पूछा गया प्रश्न है। विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका या कोई नहीं, ठीक है। केंद्र व राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा कौन करता है आपको बताना है, ठीक है। तो केंद्र और राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा जो है न्यायपालिका के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? न्यायपालिका के द्वारा किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना दिल्ली में कब की गई? भारत में जो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट है, सर्वोच्च न्यायालय है, इसकी स्थापना दिल्ली में कब की गई है? ये आपका उत्तराखंड टेट का प्रश्न है, उत्तराखंड टेट का प्रश्न है। देखिए आपको सारे राज्यों में जो जो टेट का प्रश्न आया है वो यदि देखना है तो भी आप क्लासेज को ज्वाइन कीजिए। सिर्फ और सिर्फ अभी आपको ऑफर चल रहा है देखिए पाँच सौ रुपये में। क्षेत्रीय भाषा छोड़ के सारे तरह इसी तरह के पूरे सब्जेक्ट को हम कंप्लीट करवा दे रहे हैं। तो आप यहाँ से जरूर जुड़िएगा, आपका स्कोरिंग जरूर हाई होगा, क्योंकि जैक का किताब से हम स्पेशल पढ़ा रहे हैं आपको, ठीक है। तो जैक और जेसीईआरटी का स्पेशल टेक्स्ट बुक का पीडीएफ और वीडियो सब चीज़ देखना है तो सिर्फ और सिर्फ पाँच रुपये, पाँच सौ रुपये में यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा क्लासेस को, आपको सारा कुछ मिलते रहेगा, ठीक है। तो भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई ये आपको बतलाना है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई थी, ठीक है। 26 जनवरी 1950, 28 जनवरी 1950, 25 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस या 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। तो भारत में जो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी वो आपका 28 जनवरी 1950 ईस्वी को किया गया। कब किया गया? 28 जनवरी 1950 ईस्वी। अगला है, सुप्रीम कोर्ट में राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट होता है उसमें राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं एक मुख्य न्यायाधीश एवं तीस अन्य न्यायाधीश, दो मुख्य न्यायाधीश एवं बत्तीस अन्य न्यायाधीश, पांच मुख्य न्यायाधीश एवं चालीस अन्य न्यायाधीश या कोई नहीं, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट में राष्ट्रपति द्वारा जो नियुक्त किए जाते हैं वो आपका है एक मुख्य न्यायाधीश एवं तीस अन्य न्यायाधीश। प्रश्न कहाँ आया था? ये प्रश्न आपका यूपी टेट में आया हुआ है। किसमें आया हुआ है? यूपी टेट उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति उम्र कितनी है? जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं, जज होते हैं, उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र जो है वो कितनी है? साठ वर्ष, बासठ वर्ष, पैंसठ वर्ष या सत्तर वर्ष, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की जो उम्र होती है वो आपको बताना है। तो वो उम्र जो होता है देखिए आपका पैंसठ वर्ष होता है। कितना होता है? पैंसठ वर्ष होता है। और आपको ये किस में पूछा गया है? आपको यह किस में पूछा गया है? तो यह आपको पूछा गया है देखिए यहाँ पर यू टेट का ये प्रश्न है। किसका प्रश्न है? यू टेट उत्तराखंड टेट का ये प्रश्न है कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति उम्र कितनी होगी? तो पैंसठ वर्ष होगी। क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है, आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए, सर्वोच्च न्यायालय का जो गठन किया जाएगा वो किस में वर्णित है? 120, 121, 124 या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए, सर्वोच्च न्यायालय गठन संबंधी प्रावधान जो है संविधान के अनुच्छेद जो है 124 में वर्णित है। किसमें वर्णित है? संविधान के अनुच्छेद 124 में वर्णित किया गया है। अगला देखिएगा, देश का सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय व अभिलेख न्यायालय कौन है? देश का सबसे बड़ा अपीलीय व अभिलेख न्यायालय कौन है? उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, राज्य न्यायालय या कोई नहीं, ठीक है। तो देश का सबसे बड़ा अपीलीय व अभिलेख न्यायालय जो है वो आपका उच्चतम न्यायालय है। कौन है? उच्चतम न्यायालय है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट है, वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं? वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं आपको बताना है, ठीक है। वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं आपको यहाँ पर बतलाना है। तो देखिए, वर्तमान में 24, 25, 26 या 27, ये प्रश्न आपको आया हुआ था। ये आपको उत्तराखंड टेट में पूछा गया प्रश्न था कि वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं? 24, 25, 26 या 27, ठीक है। तो वर्तमान में भारत में जो है 25 हाई कोर्ट हैं। कितने हाई कोर्ट हैं? 25 हाई कोर्ट हैं, याद रखिएगा। 25वां हाई कोर्ट जो है तेलंगाना हाई कोर्ट है, जिसकी स्थापना 31 मार्च 2019 को किया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन के अवसर पर स्थापना किया गया, ठीक है। 25वां हाई कोर्ट कौन है? तेलंगाना हाई कोर्ट है, जिसकी स्थापना 31 मार्च 2019 को किया गया और सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन के अवसर पर इसकी स्थापना किया गया है, ठीक है। भारत देश का सबसे पुराना न्यायालय कौन है? भारत देश का सबसे पुराना न्यायालय कौन है? Calcutta high court, Chennai high court, Bangalore high court या कोई नहीं, ठीक है। तो भारत देश का सबसे पुराना न्यायालय जो है इसमें आपको कलकत्ता हाई कोर्ट है। सबसे पुराना न्यायालय जो है वो कलकत्ता हाई कोर्ट है, ठीक है। चलिए अठारह सौ बासठ ईस्वी में देख लीजिएगा, यहाँ पर अठारह सौ बासठ ईस्वी में स्थापित कोलकाता हाई कोर्ट देश का सबसे पुराना न्यायालय है। प्रश्न ये बिहार टेट का पूछा गया था। कहाँ पर पूछा गया था? बिहार टेट में ये प्रश्न आया हुआ था। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल या कोई नहीं, ठीक है। तो जो हमारा उच्च न्यायालय है उसके न्यायाधीश को शपथ जो है यहाँ राज्यपाल के द्वारा दिलाया जाता है, ठीक है। ये आपको यह बंगाल टेट में पूछा गया प्रश्न है। कहाँ पर पूछा गया प्रश्न है? बंगाल टेट का पूछा गया प्रश्न यह है आपका।
अगला प्रश्न है, झारखंड का उच्च न्यायालय देश का कौन सा उच्च न्यायालय है? आपको देखिए यह कमेंट करके बताना है, यह आपको कमेंट करके बतलाना है जब आप वीडियो देख रहे हैं कि क्या सही होगा, बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां या चौबीसवां, ठीक है, आपको बतलाना है। उसके बाद हम इसके कमेंट का जवाब देंगे। आप ज़रूर इसमें बताइएगा आपका आंसर क्या होगा। होना चाहिए इसमें क्या, चौबीसवां, क्या होना चाहिए, चौबीसवां होना चाहिए। लेकिन आप देखिएगा क्या यह सही है या नहीं है, क्लियर कीजिएगा। अगर सही होगा तो आप लिखिएगा कि चौबीसवां है, और नहीं होगा तो आप लिखिएगा कि ये इक्कीसवां है। कौन सही है आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका पर रहा कि आप इसको सही करके हमें ज़रूर जवाब दीजिएगा कि झारखंड का उच्च न्यायालय देश का कौन सा उच्च न्यायालय होगा, ठीक है। होना कौन चाहिए, चौबीसवां। लेकिन क्या यह सही आंसर है कि नहीं, इसका आंसर हमने बी यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आपको ढूंढने के लिए दिया गया है कि इक्कीसवां है या चौबीसवां, ढूंढ के हमें ज़रूर बतलाइएगा, ठीक है। चलिए अगला, उच्च न्यायालय का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? उच्च न्यायालय का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? 211, 213, 214 या 216। उच्च न्यायालय का गठन कहाँ है? ठीक है, तो ये अनुच्छेद 214 में निहित है। झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? 21 नवंबर 2000 ईस्वी, 15 नवंबर 2000 ईस्वी, चौदह नवंबर 2000 ईस्वी या कोई नहीं, ठीक है। तो झारखंड उच्च न्यायालय की जो स्थापना है वो किया गया है आपको देखिए 15 नवंबर 2000 ईस्वी को, ठीक है। जब झारखंड राज्य अलग हुआ तो उस समय से झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना हुई। झारखंड उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? बताना है कि झारखंड उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्याय प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? विनोद कुमार गुप्ता, इंदर सिंह नामधारी, बाबूलाल मरांडी या कोई नहीं, ठीक है। तो विनोद कुमार गुप्ता जो थे वो झारखंड न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। देखिए एक चीज़ आपको हमने बताया था, क्या बताया था कि देखिए कोई एनसीईआरटी किताब से तैयारी कर रहे हैं, कर रहे हैं ना, कोई जेसीईआरटी किताब से तैयारी कर रहे हैं झारखंड के पाठ्य पुस्तक से। देखिए दोनों में अंतर क्या है, दोनों में अंतर है कि जब आप जेसीईआरटी से तैयारी कर रहे हैं, जेसीईआरटी जो जैक किताब देता है, तो उसमें झारखंड जीके खुद इंक्लूड है। झारखंड जीके जो है उसमें बीच बीच में दिया हुआ है। देखिए हम आपको यहाँ पर झारखंड जीके आ रहा है ना, ये आ रहा है। अब देखिए इसमें फ़ायदा आपको क्या है, इसमें फ़ायदा आपको यह है कि इसमें झारखंड से जो प्रश्न पूछा गया है वो आपके एग्जाम में आ जाएंगे। लेकिन आप वहाँ 500 प्रश्न जो झारखंड जीके के लिए पढ़िएगा उसमें प्रश्न आने की गारंटी नहीं रहेगी। आप यहाँ पाँच प्रश्न पढ़िएगा तो एक प्रश्न भिड़ेगा, वहाँ 500 प्रश्न पढ़िएगा तब एक प्रश्न भिड़ेगा। पढ़ना कौन अच्छा है कमेंट करके हमें बताइए कौन अच्छा है। तो जेसीईआरटी जैक का किताब पढ़ना अच्छा है मेरे प्यारे से बंधु, अभी तक आप नहीं यहाँ से नोट्स लेकर पढ़ रहे तो कहीं ना कहीं धोखा हो रहा है, हो रहा है। और इसके पहले भी हमने बहुत से शिक्षक को बताया था और जो नहीं लिए, लेकिन आज उनको लगा कि नहीं यहाँ से किए होते तो आज मेरा जॉब भी होता। इसलिए आप अब्बर बार कोई यहाँ पर कसर नहीं छोड़िएगा, यहाँ से ज़रूर जुड़िएगा आप सभी, ठीक है। जुड़ कर नोट्स, पीडीएफ, वीडियो सब कुछ आपको पाँच सौ रुपये में ही प्रोवाइड किए जा रहे हैं। अभी ऑफर में बहुत ही यहाँ पर सस्ते दाम में दी जा रही है। क्लास करने, बात करने और साथ में यहाँ पर जुड़ने सब सुविधा दिया जा रहा है, तो जरूर जुड़ जाइएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विनोद कुमार गुप्ता हो जाएगा। एफ आई आर का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रश्न तीन बार पूछा गया, एक बार तो झारखंड टेट में भी आया हुआ है। एफ आई आर का फुल फॉर्म होता है first in report, first information report, first investigation report या कोई नहीं, ठीक है। तो एफ आई आर का फुल फॉर्म होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, इसका आंसर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। दीवानी कानून, दीवानी कानून सिविल में शामिल है। जो दीवानी कानून होता है उसमें क्या-क्या चीज़ शामिल होता है ये पूछा गया है। दीवानी कानून में जमीन की बिक्री संबंधी विवाद होता है, वस्तु की खरीदारी से विवाद होता है, किराया या तलाक संबंधी मुकदमा होता है, या सभी होता है। तो देखिए दीवानी कानून जो सिविल एक्ट होता है उसमें ये सभी होता है, उसमें ये सभी होता है। जमीन की बिक्री भी होता है, वस्तु खरीदारी भी होता है, तलाक संबंधी मुकदमा भी होता है, ये सभी इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये सभी आपने देख लिया। इसी तरह का प्रश्न पढ़ना है, कम प्रश्न पढ़ के ज़्यादा प्रश्न भिड़ाना है तो अभी के अभी जुड़िए, तुरंत कॉल लगाइए number nine six three one zero five four two two six पर, और यहाँ से सारे प्रश्न पीडीएफ को एक बार ले लीजिए, वीडियो देख लीजिए और तैयारी कीजिए, तैयारी कीजिए। कम पढ़ने में, कम समय में ज़्यादा रिजल्ट यहाँ से हासिल होगा आपको, ये आप कंफर्म रहिए। फौजदारी कानून में शामिल है चोरी डकैती, दहेज प्रताड़ना, हत्या या सभी, ठीक है। तो चोरी डकैती है, दहेज प्रताड़ना है, हत्या है, ये सभी मामला जो है आपको फौजदारी कानून में शामिल है। किसमें? फौजदारी कानून में शामिल है। अगला है जीवन का अधिकार भोजन का मौलिक अधिकार में शामिल, यह किस अनुच्छेद में शामिल है? जीवन का अधिकार भोजन का मौलिक अधिकार में शामिल, यह किस अनुच्छेद में शामिल है? आपको बताना है। अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद तेईस या कोई नहीं। तो देखिए अनुच्छेद इक्कीस जो है हमको जीवन का अधिकार जो है मौलिक अधिकार में शामिल है, यह बताना है। जनहित याचिका पीआईएल की व्यवस्था की गई है। जनहित याचिका पीआईएल की व्यवस्था की गई है उन्नीस सौ इक्यासी के दशक में, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में, उन्नीस सौ पचासी के दशक में या कोई नहीं, ठीक है। तो जनहित याचिका पीआईएल है वो आपको किया गया है उन्नीस सौ अस्सी के दशक में। किसका? उन्नीस सौ अस्सी के दशक में, ठीक है। चलो अगला देखिएगा, खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? 2013 ईस्वी, 2014 ईस्वी, 2015 ईस्वी, 2016 ईस्वी, ठीक है। तो खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो है आपको 2013 ईस्वी में लागू किया गया है। तो देखिए यहाँ पर जो प्रश्न आपके अभी जेसीईआरटी ये क्लास एट का जो पॉलिटिकल साइंस आपको पढ़ना था, ये आपके न्यू सिलेबस जो दिया गया है राजनीति शास्त्र का, उसमें भी ये सभी सारी चीज़ें पढ़नी है, ऐसा नहीं कि अलग से है, सभी चीज़ें हमने देखा। यहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा आएंगे, तो आप सभी अवश्य जुड़ जाइएगा, वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। धन्यवाद।